इस एक्जिबिशन करने का और अभी एपरेल में हमारा फर्स्ट शो हुआ था यह आज हमारा सेकेंड शो है हर साल में दो बार हम शो करेंगे एक फर्स्ट एपरेल में और सेकेंड सेप्टेंबर में कुछ आगे कहने से पहले मैं अपने चेर्मेन श्री आशिश पेड़े जी को चाहूंगा वो दो शब्त के उसके बाद मैं आपको शो के बारे में बताऊंगा अशिश भी ओवर टुई यू गोडिवनी सभी को और टैंक यू फार जाइनिंग अस तोड़े इंडिस प्रेस्ट मीट जैसे सही मैं ने कहा हमारे जो फांडर सब थे उनका इस अपना था कि हम दोमेस्टिक इंडेस्ट्री का रिपरेजेंट करते हैं और डोमेस्टी इंडेस्ट्री का पूरा होलचलर्ण्स, मैनिफेक्ट्रोर्स रिटेलर्स, कारिगर्ण अलायड इंडेस्ट्री सबका हम रिप्रेसेंटेशन करते हैं तो हमारा डोमेस्टिक इंडस्ट्री का अपना खुद का एक शो हो, बीटूबे एक्सपो हो, और वो हमारा सपना एप्रिल में, जीओ में, जीजेस होने के साथ पूरा हुआ, और उसी सपने को आगे लेके जाते हुए, हम सप्टेम्बर में हमारा दिवाली एडिशन लेके आ आए मेंबर आते हैं, तो जी इंडस्ट्री है, उनको भी चांच से के आगे आके बिकम पार्ट जीजेसी, और अब आप आप इस एक्जिविशन ओगनाइजिंग कमिटी, आप इम रेली थैंक्फूल तो आर कन्वीनर, सहीम भाय, को कन्वीनर, निलेज भाय, और अब वोल GJS Committee, for putting up a fabulous show, the first edition in April, and this show, it is now in Bombay Exhibition Centre, but you will experience the same kind of facilities and the same enthusiasm from exhibitors as well as from the committee and the full of our team led by Mitesh, and I welcome all the industry from across India, all the delegates from across India, to please come to Bombay from 22nd to 25th of September at Bombay Exhibition Centre, and enjoy this wonderful show called GJS Diwali Edition, thank you. Thank you Ashish bhai, you gave a good insight about the show, अभी शो के बारे में मैं सब को बता देता हूं, कि शो जो हो रहा है 22nd से 25th of September को हो रहा है, More than 400 exhibitors हैं, और More than 800 stalls हैं, इस exhibition से हमारी अपेक्षा है कि 25 से 30 टन सोना जेमें ज्वेलरी बिगेगी दिवाली सीजन के अंदर, जिसकी वैल्यू 15,000 करोड के करीब होगी, हमारे foreign buyers, internationally more than 100 buyers आ रहे हैं, और international buyers को और export जो हमारे मोदी जी का सपना रहा है, More than 150 करोड का business export market के अंदर भी होगा, और आने वाले सालों के अंदर, आज हमारी exports 40 billion US dollars है, जो हमारे shows हर साल होंगे, हमारा कम से कम आने वाले shows के अंदर, पूरे साल के अंदर, इंडिया के अंदर, more than 15 billion dollars का exports, ये show जो आने वाले shows होंगे, April और September के आने वाले 3 से 4 साल के अंदर, हमारे economy के अंदर योगदान उनका होगा, more than 9,009,000 visitors का already registration हो चुका है, इसमें कम से कम 2,000 visitors और spot में बढ़ेंगे, तो 11,000 से 12,000 visitors हम expect कर रहे हैं इन 4 दिनों के अंदर, ये excellent time है, अपनी jewelry को upgrade करने का, क्योंकि customers जो हैं, customers जो हैं, वो on the spot, अपनी jewelry आके, अपने designs को आके, अप्ग्रेड कर सकते हैं, अप्ग्रेड करके, अपनी jewelry खरीच सकते हैं, आने वाले season के अंदर, दिवाली के पहले, सब को retailers को buying रहती है, नए, नए designs की demand रहती है, और वो सब इस exhibition के अंदर आके पूरा कर सकते हैं, दो लाख square feet के अंदर ये exhibition हो रही है, रोज के रोज, जो water का system हो, जो खाने का system हो, सब complimentary, जीजेसी प्रवाइड कर रही है, 2500 rooms, जीजेसी ने complimentary दिये हैं, फाइस्टार होटल में stay, और more than 1500 rooms, और भी हमारे जो visitors, जो आउस्टेशन हैं, उन्होंने book किये, बाकी मुंबई के जो domestic visitors हैं, मुंबई के और महराष्ट्रा के चोटे आजुबजू के गाउं के सब आ रहे हैं, काफी buses लेके आ रहे हैं मुंबई, इस तरीके से ये show हो रहा है, हमने तीन road shows किये हैं, foreign road shows, एक दुबई में किया है, बंगलादेश किया है, लंडन किया है, तीनो road shows के अंबर हमारे अच् इस exhibition के अंदर, और मैं जीजेसी के बारे में जैसे आशिश भाई ने बताया कुछ दो चीजे बताना जाऊंगा, जीजेसी के अंबर तीन हजार paid members हैं, और इसके अलावा more than 70,000 ज्वेलर से हम associated है, मिनिस्ट्री के अंदर कोई भी काम होता है, चाहे वो financial, कोई law का हो, चाहे बाकी laws हो, हमारे नितिन भाई है, हमारे past chairman, हमारे आशिश भाई है, हमारे chairman, हमारी पूरी team, हमारे मदन भाई है, जो finance समालते हैं, जो हमारे co-convener है, national jewelry awards हो रहे हैं, 23rd night को, national jewelry awards के बारे में निलेज भाई ही बताएंगे, लेकिन industry के हर top, जो person है, जो वेपारी है, उसको हम honor करते हैं, उसके काम के लिए, सनी डुलक्या जी है, जो diamond के बड़ा काम करते हैं, डुलक्या, श्रीकुंच से, कलकडा से, उन्होंने भी बहुत अच्छा अपना वेपार भी समालने के साथ-साथ, पूरा समय, जेमें चोलरी को दिया है, हमारे industry को और वरदमान को डारी जी जो जबलपूर से आये हैं, वो भी visitors का जो पूरा काम है, नितिन भाई के अंडर उन्होंने काम किया, राजश रोकडे जी अभी नहीं है, यहां वो लंडन डेलिकेशन से अभी आ रहे हैं, हमारे साहिल भाई हुए, अशोक मीना वाला, हमारे पास चेर्मेन हुए, सब होने वाले हैं, 22nd रात को, latitude हायात में, हमारे Bridal Trendsetters Awards होंगे, और National Jewelry Awards, 23 तारीक को GIO Center में होंगे, जहां Film Fair आवाड हुआ था, सेम जगा पर National Jewelry Awards होगा, उतने ही budgets के साथ, उतने ही star-studded, और उतने ही तरीके से होगा, National Jewelry Awards, GEO Center Mumbai, 23 September को, इसका जो टाइमिंग की बात उनने की में उसको एक बार दोवराना चाहूंगा कि जीजेसी ने ये सोच के ही हमने हमारे दो शोड़ेर किया है क्योंकि जनरली पूरे साल भर में जो बाइंग होता है वो दो सीजन में होता है एक तो अक्षेत्रित्या के आसपास जहां पर में सीजन आता है और दूसरा आता है दशरा और दिवाली के आसपास तो दोनों सीजन के 15-20 दिन पहले हमने ये शोज अनॉंस किया है ताकि दो तरह के डिमांड रिटेरलस की होती है कि जो उनको तुरंद खरीदारी करनी होती है और आगे एक महिने के बाद की शॉपिंग करनी होती है तो दोनों के लिए ये शो का टाइमिंग परफेक्त है जिसको दशरे के लिए तैयारी करनी है वो रेडी माल चाट के उनको पुरियर से माल पहुच सकता है तो और दिवाली के तैयारी करनी है वह भी अपना प्लानिंग आर्डर लेकर काम कर सकता है और सिमिलरली मैं भी आपको थोड़े आकड़े और देदू 21 कमपनीज है एलाइट सेक्षिन मशिनरी की 27 स्टॉल्स गोल्ड के अंदर 258 कमपनीज है 554 स्टॉल्स डाइमंड के अंदर 100 कमपनीज है 180 स्टॉल्स और डाइमंड स्टॉड में लू स्टॉन्स में जो जैपूर के होते हैं उसमें 50 स्टॉल्स याने कि यह सब चीजे जो है एक रूफ के अंदर आकर एक रीटेलर अपना बीटू बी शोग अंदर पूरी जैमेंच जॉल्री बर सक कि हमारे चेर्मेन और वाइस चेर्मेन ने बताया कि यह एक ड्रीम प्रोजेक्ट है और उसी ड्रीम प्रोजेक्ट को सक्सेस किया आपने देखा यह एपरेल में और इसकी जो टेग लाइन है हमारा अपना शो यह हमारा अपना शो शिरिफ टेग लाइन नहीं है इसको हमने वाकई में हमारा अपना शो बनाया है और इसी को हमारा अपना शो बनाने के लिए जैसे कि जो भी जो फिलिंग होमली होती है जो एक्जिबिटर फेस कर रहे थे issues उनसे यह जाना है हमने और इसको पूरा हमने फिल्ड पे उसको लेकर complete किया हुआ है जैसे कि सबसे बड़ी होती थी कि कि होटल इंड़स्ट्री में ऐसे होता था कि जब भी एग्जिबिशन होते थे कि होटल के रूम्स जो साथ-ाथ-हजार में मिलते थे वो शूट-अप हो जाते थे 20 से 25 अजार की रेंग बेंग तो यह भी से हमारे कन्वेनर साब ने बताया कि हमने 2000-3000 जो होस्टिड बायज लिए है तो वह भी हमने एक रिटन बैक दिया है इंड़स्ट्री को तो इस तरह यह सारा हम कम्प्लेमन्ट्री में हमारा अपना शो को जो टेग Україne के उसमें बदाना के कंप्लीट किया है अभी आता हूं में नेश्नल ज वेल्यवार्ड नेश्नल ज जिवल्य अवर्ड भी जैसे फिल्म फैर अवर्ड है उसी तरह इंड़्री का आ अपना एक नेश्नल जिवल्य और जो पर सेवा देते हैं चार जोन आइसे चार जोन तो साउथ तो उसी तरह जैंवाफ दे मुझ से निज्वा आप यरशन न को भूर दिया जाता है और जो को को अलिया जाता है उस्थ नौन तो उसी तरह Jam of the Year चार जोन को भी हम देते हैं और अन्मोल रतना करके भी एक आवाड है जो इनके उपर है जो इंडस्ट्री के लिए वाकई में इंडस्ट्री हो गया अपने समाज हो गया अपना एरिया हो गया ऐसे जो सेवा में देते हैं तो इस तरह वो आवाड नाइट हम तो अब है चाहूंगा हमारे पास चेर्मेन जो अकोला से है चोटे से चोटे गाउं से भी हमारा योगदान है जीजेसी के अंदर तो नितिन भाई हम चाहते हैं और फोर टायर सिटी में होने के बावजूद सबसे बड़ा शोरूम इंडिया के अंदर या सडि महराष्टा क अंदर जो है आज भी इनिका है six story showroom four showrooms है इनके और बहुत अच्छा विजन जो एक बड़े city के अंदर रहने के बावजूद हम लोगों के अंदर नहीं है अकोला में रहने के बावजूद एक ऐसा विजन है इनका जो आज के तरीक में मनलोग अडानी या मनी के सोच भी न लेंगा इन्होंने एक्जिबिशन के नेशनल जूरी अवार्ड के बारे में बताया अभी भी हम लोग चेर्मन और अभी एक इंपोर्टन मीटिंग अटेंड करके है जित्ते इंडरस्टी के इशूज है उसको लेके गौर्मेंट को और कैसे प्रोडूस करें लास्ट वीकी हम तीनो चारो लोग जाके और निर्मला सितारामन जी से मिलके आए करीब बाइस मिनिट हमारी मीटिंग हुई उसके पहले भी मीटिंग हुई थी तो इंडरस्टी की जो इशूज है चाहे वो होल मार्किंग में हो चाहे पीए में लेके अंदर हो या फिर जो फाइनस कि इसमें हमारे कुछ नहीं अड़ता है क्या हम सब और्गेनाइस प्लेयर है फाइनस भी अरेंज हो जाता कस्टमर भी अरेंज हो जाता सोशल मीडिया से भी हम लोग वेट कनेक्टेड है लेकिन हम जो ऑल इंडिया जेमें जोली डोमेस्टी कॉंसिल में काम करते है जो 70 से 80 लोग मीडियम और स्मॉल है उनको कैसे अपलीट करता है उनको विजनेस में कैसे सस्टेन करता है नेक जनरेशन विजनेस में कैसे ठीके ऑथेंटिकल विजनेस के क्या फाइदे होते है अभी हमने 125 एपीसोड लाभम के पूरे की है लाभम एक अमारा एक ऐसा एपीसोड है जिसके अंदर हम जाते हैं Chartered Accountant साथ में रहता है और आसपास के चारपा डिस्टी के लोगों को इखटा करके उनको Jewelry Industry के Compliances, Options, Opportunity क्या नया काइदा आया इससे कैसे आपने आपको Upgrade करे और उसका काइदे का Implement करके विजनेस में कैसे तरक्की करे चाहे वो लेबर की payment हो वो कैसे अच्छे रखी जा सकती है जो हमारे कारागीर है हमारा जो स्टाप है उनके क्या हक और अधिकार है जो हमारे जोइलस कहीं चुप जाते देने के अंदर वो उनको कैसे जादा से जादा मिले तो हमारी कोशिस ही रहती है कि बजाय हम आपने उनको देना चाहिए वो हम owners को समझाते हैं नों को बताते कि देने से आपका कितनी तरक्की हो सकती और उसका भी भला हो सकता है तो कट शॉट प्रोटेक्टिंग प्रमोटिंग और प्रोग्रेसिंग जो हमारी All India जेमें जो लिए Domestic Council की थीम है उसके उपर हम पूरी टीम उसके अंदर हम रात दिन काम कर रही है और हमको उसमें सक्सेस भी मिल रहा है और प्रावडली कह सकते हैं कि गौर्णमेंट के सारे मिटिंग में हमको बुलाया जाता है अभी 27 को फिर हमार को Ministry of Finance में North Block में बुलाया गया है तो जितनी समझ से हम पिछले डाम डिसकस करके आये थे उन्होंने उसकी स्टडी किया प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन हमने दिया और उस रिप्रेजेंटेशन को मोडिफाइ करके हम फिर से गौर्णमेंट के बाद जा रहे है और हम कोशिस करेंगे कि जो इस इंडरस्टी का साथ से आठ परसेंट GDP में कॉंट्रिबिशन है पंदरा परषेंट टोटल एक्सपोर्ट के अंदर है एक करोड लोगों को डारेक्ट रोजगार देने वाली इंडरस्टी है एक करोड को उसमें हमारे कारागीर आ गये हम सेलेस्मन आ गये हम शोपकीपर्स आ गये हमारे कूरियर सर्वीस आ गये software service आ गई हमको provide करने होले machinery equipment जो supply करते हैं पाँच करोड़ dependent है इस industry के उपर और सबसे प्रावड की बात है कि 65% human employment है इस industry के अंदर तो government को हमने यह understanding कराई कि यह industry का कितना important है और यह सारा बताते समय है government हमारी बात को बहुत अच्छी तरह से सुनती है समस्ती है और हर बार जो काईदे आते हैं उसमें हमारे को साथ में लेकर difficulty solve भी करती है थेंक्यू ने सब कुछ बता दिया आज हम यहाँ पर बैटे हैं जीजेस की तैयारी को लेकर के यह दिवाली edition है जीजेसी जबसे found हुआ जबसे इसका किये था कि हमें एक ऐसा domestic industry के लिए exhibition करना है और उसका आज यह second edition होने जा रहा है जो 22 तारिक से चालू हो रहा है और इस edition में जैसा कि आपको पूरवक्ताओं नहीं बताया कि 11-12,000 visitor across the country रहेंगे और इसमें जो जीजेसी committee करना चाह र इसे बायर्स हैं उनको भी कोशिश करके चुन करके इस्पेशली बुला करके ताकि जो एक्जीबीटर्स हैं मैनुफेक्ट्टर्स हैं होलसेलर्स उनका कैसे अधिक से अधिक benefit हो मैं खुद जबलपूर से as a retailer हूँ और founder member जीजेसी का होने के नाते जो भी मैं वहां पे अप इंदोस्तान में हैं domestic industry में ऐसा कोई council इंदोस्तान में है नहीं और उसी के चलते आज जीजे इसको हम एक success की मोड पे ले जा रहे हैं और आगे जो हम हर साल दो एडिशन करेंगे इसमें success की हम नहीं इमारत छुएंगे ये बार पक्की है तेंक यू कोड़ारी जी हमारे मदन कोड़ारी जी जो मरे फैनिंसे डेंग बदे इंडेस्ट्रेलिस्ट हैं अधर मदन भाई हमारे सभी जैंप रिटैलर हॉल सेलर मैनिफ्रेक्ट्ट्र्स कारीगर एलाइड जैसे software मैंसें मेनिफेक्ट्रेस पैकिंग मेंटेरियल के जित प्रदर्श्री में आकर एक अखंड भारत जडित बनाए और जीजेशी का यह सपना जो है उसे पूरा करें थैंक्यू धन्यवाद थैंक्यू धन्यवाद कुछ बोल दो या थैंक्यू अभी जो भाव है सोने का उसके बारे में बता लेते हैं काफी गिरावट होने के वजह से चार से साथ दिनों के अंदर रीटेल एंड में कंजूमर के अंदर बहुत अच्छी डिमांड है शिराद होने के बावजूद लोग अपना माल बुक कर आ advance दे रहे हैं और नवरात्रे के first day में pick up करने की बात कर रहे हैं इस वज़े से ये exhibition एक बहुत चरम सीमा पर रहेगी कम से नौ जितने visitor आएं के उनकी purchase power जो है वो बहुत अच्छी रहेगी बहुत अच्छे लेवल पर रहेगी और मुझे लगता है कि ये आकड़े जो आने वा से 15% विपार बढ़ेगा ये मेरी सोच है और मैं आप सब लोगों को थैंक करता हूँ आशीश में आपको कुछ closing words कहने सबसे धन्यवाद अभी मैं आप सबसे चाहता हूँ कि जो entry है हमारी hall number three or two से हमारा पूरा वो entry बन गई है entry के बास stalls बन गए हैं हम सब बाहर जाएंगे एक साथ वहाँ से walkthrough लेंगे आप लोग videos निकाल लेना जो जो अभी आज हमारा day कल last day है पूरे stall बनने का लेकिन कल हमारे exhibitor आके अपना jewelry रखेंगे इसलिए कल आप लोग आएंगे तो यहां risk collector हो जाता है इसलिए मैंने आज आपको चार बजे बुलाया है आप सब चीजे अपने video ले लीजिए जैसे stall बनन रहे हैं एक अची video हमारे स्वरवाले वहीसा बैठे हुए हैं विवेग गणी बैठे हुए है एक अच्य वीडियो जो बने इसके अंदर हमारा भी सब डालें उसके अंदर पूरा एक वीडियो लेके अपारे हर जगा बताएं लोगों को कि किस लेवल से एक्जिबिशन चल रही है किस तरीके से चल रही है पूरी एक्जिबिशन को आप देखें कि किस तरीके चल रही है और एक वीडियो बना के अपने मीडिया में और अपनी जगा पर इसको गुमाएं कि अपनी इच्छा से आ रहे हैं किसी को भी विजिटर को फ्री पास नहीं दिया गया है कल से विजिटर पासे साड़े तीन हजार के हो जाएंगे उसमें भी तेड़ हजार विजिटर आएंगे क्योंकि कल लास्ट हमारी एग्जिबिशन में एपरल में साड़े तीन हजार रुपय होने के बावजुद देड़ अजार विजिटर आये थे एपरल में और यहां पर भी आएंगे तो हमने किसी को फोर्स नहीं किया है कोई एंड कंजूमर अलाउड नहीं है किसी के कोणली बीटूबी मदब जिसका शोरू में जिसके बाद जीएश्टी सर्टिफिकेट है वही अलाउड है यहां सेल अलाउड नहीं है एक्जिबिशन में माल बुकिंग कर लो आपके दुकान में माल पहुचेगा इसमें सेल अलाउड नहीं है अचा फ्री जैसा कुछ भी नहीं है कॉंपलीमेंटरी है मगर वह है हॉस्पिटलेटी अपना खाना और पीने का पानी मीडिया के लिए कॉंपलीमेंटरी है लेकिन आप लोगों से निवेदन है कि कुछ जोलरी मत बाई कीजिएगा सिरफ दूर दूर से देखिएगा और उसको निहार के वेरी गुड वेरी कुछ आपकी देट दो है बाई से पच्छे से अप्तरम इस देर के वंडर चंडे में भी एक्षो नहीं हो रहा है और यहां की भी एक्षो रहा है तो आपको नहीं लगता है कि जो एग्जिपिटर्स है और रिटितर्स है वो प्रमित हो जाते हैं मैं बोलू इसका जवाब आप जवाब एक जवाब दिल्दी के अंदर तो ये बताता है कि सबसे बेस्ट टाइम है कि सारी दुनिया इसी समय कर रहे जैसे एक साथ दिवाली मनाते सारा करते क्योंकि यहां से नौरातरा की शुरुआत होती है तो स्राज पक्ष के अंदर ही होता है दूसरा जो आपका कॉस्चन है मैं समझ रहे हो कि आप अच्छे जानका रहे है इसके अंदर यह जितने भी शो हो रहे है उनके हो रहे है स्टेट लेवल के जिनके पास में वेन्यू का अधिकार रहता कि कब आगे पीछे करे हम लोगों के पास में लिमिटेशन से है कि या तो हम तो जियो में कर सकते या निश्को में कर सकते यहाँ जो एवलेबल देट है उसी में करना होता है हमने सारे exhibitor के साथ बात करी है और धिरे-धिरे establish हो जाएंगा कि यह जो show है उसके सब से according to exist हो जाएंगे और 3,00,00 जोहलर्स है उनको भी business अच्छा मिला आपके जान करेंगे बता देता जो exhibitions है उनको हमने हमारा logo यूज करने का दिया उनको यह बोला कि जो exhibitor हमारा यहां से वहां जाएंगा उस exhibitors को हम यह consider करेंगी कि वो हमारे exhibitors है करके चैन्ने के अंदर और उसको हम अगले साल वही respect देंगे जो वहाँ पर जाने की बात में भी दिया च्छा जिन लोगों ने यहां से पार्ट लेके उनको पोटेंशिल ज्यादा लगा उन लोगों को हमने रिफंड भी दिया सिर्फ चैन्ने एग्जिबिशन के लिए भी तो हमने उनके साथ कौपरेशन ऐसे ही रखा एक नेशनल बोडी है तो ऐसा बोलते कि तो हमने अमारी एक जो नेशनल बोडी है उसका करता हुए पूरी तरह से निवायस दिया और आप जो कह रहे है कि एक ही डेट में चार-पाच एग्जिबिशन होना ताइमी के सबसे हुआ है अगले साल से हम सबसे बात करके यह क्लाइस होता है वो आओएड करने का ट्राइक करें आपको एक बड़ी सुस्ता चलाएगे जिए पिसे बड़ी सुस्ता है दो बड़ी सुस्ता है मेरा मुझा है जैसे पूना हो गया चैनल हो गया वो आप बोलेट जवी तो इस्टे लेवल से है इस साल क्या हुआ है लास्ट दो साल में फिजिकल शोज नहीं हो पा रहे थे अपना कोविट के इसाब से तो इस साल में बहुत सारे लोगों को इसी साल में शो करने थे इसलिए सब को डेट्स के अवेलेबलेटी नहीं कि हमने कुना सभी बात किया था लेकिन उनको भी डेट्ट चेंज करने के लिए अवेलेबलेटी नहीं थी इसलिए इस साल जो आपको दिख रहा है सिर्फ इस साल होगा अगले साल से सभी एक दूसरे से बात करके सब्सक्राइब लेंगे और में कम्यूनिकेशन भी ऐसा कि मैं अकोला से आता हूं अमारा महराष्ट की जो लरी पुना में मिलती है तो मैंने दो स्टाब भाव भी बिजवाया क्योंकि मेरी रिक्वार्मेंट वह यहां पूरी नहीं और यहां की रिक्वार्मेंट वहां जीजेसी जो है वो अपना एक काउंसिल है डोमेस्टिक के लिए और एक एक्सपोर्ट काउंसिल है दो काउंसिल है आज जीजेसी जितना भी रेविन्यू अक्यूमिलेट करती है वो रेविन्यू पूरा का पूरा अपने मिंबर्स के उपर खर्चा हो जाता है इंडस्ट्र के अंदर भी अगर कोई नया लो आता है जो अभी GST के अंदर कुछ आ रहे हैं कुछ इंकम डेक्स के अंदर आ रहे हैं उसके अंदर मिनिस्ट्री जो हमसे बात करती है तब हम इतने इंटेलिजेंट नहीं हम तो जोलर है हमारा जो लॉयर है वो भी अच्छे एक्सपैंस लेता है इसके अंदर जो हमको रिपोर्थ बनाता थै प्रेसेटेशन सु ऽ this हमारे जो घ्रचें हैं वो इंडस्टी के ऊ रहें है मिनिस्ट्री के उपर साथ जो वारतालाब है उसके अंदर सोच बनाने में हो रहे हैं छोटी से छोटी प्रॉब्लम हगर किसी स्टेट के जोवलर को आती है तो जीजेसी तक पर खड़े रहती है तो जो यह कोई प्राइवेट और्गनाइजेशन नहीं है यह प्राइवेट और्गनाइजेशन गवर्मेंट के साथ जुड़ी और्गनाइजेशन है यह सेक्षिनिट कंपणी है और यूद नन प्रॉफिट और गनाइजेशन है ना हमने प्रॉफिट किया है ना हम लॉचित कर सकते हैं जो भी रेविन्यू आयेगा वही अभी तक 17 साल से जितना प्रॉफिट आया है वही साल राकेश भाई खर्चा हुआ है अगले साल नहीं हुआ है वही साल हुआ है 32,000 लोगों को खाना खेला है हम ऐसान नहीं कर रहे हुआ हमने एक ट्रेडिशन नया बना है कि एक तरफ से पैसा लिया एक्जीबिटर से और जो आने वाले लोगों को वह एक्जीबिटर के जितने स्टाफ है उनको भी हमने पूरा आज से चार साल पहले तीन साल पहले पीम मो आशीज भाई ने हमको लीड किया एफम के साथ बात करने के मबर जितनी इंटेलिजेंट लेडी उसके साथ बात करके जीएस्टी गोल मॉनेटाइजेशन और सबके बार में बात हुए लास्ट हमारा जो एपरल का इवेंट हुआ था तब रेल मंत्री दानवेज साब जी आ आने वाले हैं एक अच्छे लेवल के मिनिस्टर होंगे जो भी से बेंट में आएंगे आज भी अगर आप दुबई जाएंगे ना तो बड़े बड़े स्केट आप देखेंगे या जो भी जोलरी देखेंगो इंडिया की बनी हुई है एक मेंटेक में जित यहां पर कम से कम हम अंड्रेट स्टॉल जैसे हैं जो एक्सपोर्ट करते हैं फॉरेंड मार्केट्स में कोई भी माल जो बन रहा है जो मशीन से जो एटली टर्की स्विसलेंड से आती हैं जितने यह आपर आपको स्टॉल दिखने सब उनी के पास हैं हम अल्रेडी 40 बिलियन का एक्सपोर्ट कर रहें फॉरेंड मार्केट्स में हमें पीम ने एक्टी बिलियन का डार्गेट दिया अगले थी इन साल में अगर फॉरेंड हंड्र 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 फिफ्टी बायर जाएंगे दोमेस्टी की सेल बढ़ेगी ना अब भी कनफरमेशन आया 15 मिट पहले अभी तीम को भी नही अब ध्रालोग अभी फाइनल हुआ अट्रा लोग अरे नेपाल से बायर बायर और आज जबी भी लो बोलते हैं ना दूबई के अंदर और बहुत बड़ी आममाल है जाती है और जाती है तो आप लोगों को अगर को होई जोई देखनी होगी इटालियन तो भी मैं आपको क सब्सक्राइब से और दोमेस्टिक इंडस्ट्री को अगर एक्सपोर्ट होता तो एडिशनल बिजनेस उनको मिलता है हमने लेटर लिखी है मिनिस्ट्री में भी आने वाले सालों में जो हमारे एक six coffee kg के लिए जीजिसी के अंदर रहेगी इसमें अभी आज क्यों हो गास होगा एक yield जो मारे 20 मिंबर्स वह इंदर 20 मिंबर्स के अंदर पूरे हमारे हर दो साल मेंडिक्शिन हुते यह एक सीत रहे इस ऑप के लिए और एक सीट रहेगी लैप ग५रोन के लिए अगली करेंगे हमने अल्रेडी प्रस्ताप डाल दिया है 99 परसंट यह पास हो गया है और किसी का कोई सवाल रीजनेबल है आगे बरुसे में क्या लगता है अहां तक यह रहेंगे कि आपके सो के बाद या जो सो रहें सोना डॉलर टर्म के अंदर बात अलग होगी और इंडियन करंसी जो है वो अलग होगी तो यह दो अजार पच्चातर का जो डॉलर टर्म के अंदर गोल्ड हुआ था वहां तक के जाने का फिर से अनुमान है उसके अंदर और कल मैय और चेर्मन कल एक सर्वे हम सतने रहे के है और अधी कॉपर माइन के अंदर वोल्ड सिल्वर इस अपाय प्रोड़क्त अधी कॉपर तो कॉपर माइन में स्ट्राइक चल रही है यह सारा सब दिखते वे दोनों चीजों के अंदर भेंकर तेजी आगे मान के चल रहे कि इंडिया में स्वाट हजार रुपई सोने का और चांदी का जो भाव है एक लाख रुपई के असपार जाने का और सेल बढ़ने का पूरा चांस है मैं आपको एक बहुत इंट्रेस्टिंग चीज बता था थोड़ा सा डायवर्ट करके इस पेंडेमिक की अंदर होने के बाद में लोगों के समझ में आगया गोल्ड का इ परटी थी, डिबेंचार स्थे, सारा था, सब का सब जीरो हो गया, क्यूंकि आज युक्रेन की करंसी 10% में भी कोई लेता नहीं, 10 रुपई स्क्वेर फिट में कोई जमीन लेता नहीं, जो लोग महां से निकले हुरों को एक ही चीज कामा ही हुआ है, सोना, चांदी, डायम और उसके लिए कोई वर्किंग अवर्स नहीं लगते है, कोशी नहीं लगते है, तो लोगों को ये रियलाइज हो गया, कि साधी में जो भी खर्चा होता है, वो बैंड पे हो, फटा के पे हो, डेकोरेशन पे हो, चाहे वो मुजिक सिच्चम पे हो, खाने पे हो, कोई चीज रिटन नहीं आने वाली, सब खण भंगूर है, दो गंडे के बाद सब बूल जाएंगे, और उसके बाद में चलेंगा तो केवल सोना चांदी, तो अभी जो रिसेशन की भी बात चल रही है, वर्ड वाइल, मैं पूरे इंडिया के जोलर्स को बोल रहा हूँ कि इंडिया मे कोई रिसेशन नहीं आएंगा, दुल्ला घोडी पे नहीं चाड़ता है, जब तो के दस लोलो सोना नहीं आएंगा, जो ठेरेवा है वो, कपड़े बगर जूलरी नहीं होंगी, चपल बगर शादी नहीं होंगी, तो ये मोमेंट जो इंडिया के अंदर जो कल्चर है, अपन फिकर नहीं बता सकता, लेकिन सोना अगर अभी 1676 US dollars पर राउंस है, 1660 dollars से नीचे की मंदी नहीं है, 49,250 MCX है, 48,500 है 48,700 के नीचे की मंदी नहीं है, उपर में भाव 50,500 से लेके 51,500 तक दिवाली तक जाएगा, और कोमेक्स के अंदर जो इंटरनेशनल रेट्स हैं, वो 1750 से 1760 dollars तक जाएंगे, हर साल international market में पता है कि अभी शराद होते हैं, शराद 25 तारिय तक है बहुत दबा रहेगा, नवरात्रे आते ही दीरे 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 बहुत ड़के, आच्छे 2 लाग रुपे किल्लों के इसाब से सोना बढ़ सकता है, 100% जाये गई, इतना जाये गई, चलो, थैंक यू, अभी आप लोग सब थोड़ा सा कुछ करना जाते हैं, फिर सब मेरे साथ एंट्री पे जाएंगे, पूरा मैं आपको एक्जिबिशन खुद दिखाऊंगा, सब मेरे साथ चलिए, पहले स्नैक्स लेने के बारे, पहले स्नैक्स लेने के बारे, अधिन दार आप लोग सब लोगों का कॉंपलिमेंटरी पास है, अपने एस मेडिया, आप लोग अपने पासेज यहां बना सकते हैं, अपना पासेज बना के, यहां पर जो हमारे विजिटर और एक्जिबिटर कोई कार परकिंग मिलेगी तरब उनकी पार्किंगी दूजर गाड़ी की आप लोगों ने आदा एक्जिबिशन भी नहीं है, जो हॉल नमर 3 है, वो हॉल बढ़ा है, हॉल नमर 2 से, तो अभी यह में आपको एरिया, यहां से अभी आप मेरे वॉक्त्रू होने के बाद, आप लोग सब यहां पर आ जाईएगा, और पर टीम में से यहां आपने यहां आप रूची है ना रूची, रूची, यह रूची है, यह से आप अपने पास्टिस बनवा लीजिएगा, और सेंटर, कर दो एक है टाईएगा अपने कर दोची है घची है एंवा यहां आपड़े बीजिए।